वेलकम टू एफसी रेसेपीज मैं हूँ जोचना आज मैं आपके लिए बनाने चाहरी हूँ गोबी फ्राय जिसे बनाना बहुत ही आसान है चलिए देख लेते हैं गोबी फ्राय बनाने के लिए हमें कौन-कौन से चीजे चाहिए एक बाल में कटी हुई गोबी कुकिंग के ल थनिया नमा, हल्दी, जीरा, गरम मसाला पिशी हुई लाल मेच और राइग तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं गोबी फ्राय तो चलिए सब से पहर डालते हैं पैंड में कुपिंग ओई और अब इसे गरम होने देते हैं तेट हमारा गरम हो गया है अब इसमें डालते है जीरा थोड़ा वेट करते हैं जीरा जब ब्राउन हो जाएगा तब इसमें डालेंगे हम गोबी तो यह देखे जीरा गरम हो गया है इसमें डालते हैं थोड़ा सा कड़ी पत्ता हर इमेज और अब डालते हैं इसमें कटी हुई गोबी इसे मिलाएंगे अब इसमें डालते हैं मसाले नमक स्वाद के अनुसर आधी चमच हल्दी अधा चमच धनिया स्वाद के अनुसार मिर्ची अगर आप मिर्च तेज खाते तो मिर्च जाला दालेंगे कम खाते तो कम दालेंगे और थोड़ा सा गरब मसाला चलिए से अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लें चला लें इसे यह देखिए इस तरह से और इसे आप पकने के लिए हां ढख देंगे यह देखिए तो चलिए एक बाद चेक कर लेते हैं यह देखिए गोबी फ्राइब फिर मिक्सर लेते हैं चला लेते हैं तक कि जो गोबी नीचे है वो पर पर आज़े अभी थूड़ असा ताइम भाड़ नहींगा जब तक इसे ठक्के लग देते हैं चलिए अब चेक कर लेते हैं सब्ची बनेगी नहीं वाव बहुत टेस्टी दिख लेए हैं अधी बहुत अच्छी आ रही है अब नोंको पैता है यह खाने में बहुत टेस्टी होगी तो चलिए गोबी फ्रायर बनकर रेड़ी है इसे सर्विक बाल में निकाल लेते हैं तो यह देखे गोबी फ्रायर बनकर रेड़ी है इस बंक हरे दिने से गानिशिंग कर देते हैं अब आप गोबी फ्रायर को बनके से खा सकते हैं चपाती से खा सकते हैं चाहें तो इसे वैसे ही खा सकते हैं यह आपको कैसे भी खाएंगे तो बहुत टेस्टी लगेगी अगर आपको हमारे यह से पसंद आदी है तो इसे लाइक करें और शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें आपसे फिर मुलूंगी कुछ निव निव बिशन देखार थैंक यू